आथियों, 2014 के बाद से देश ने अपनी पंचायतों के ससक्तिकर्ण का बीड़ा उठाया है और आज इसके परिणाम नजर आ रहे हैं आज भारत की पंचायते गाउं के विकास की प्रानवायू बनकर उभर रही है ग्राम पंचायते गाउं की आवशक्ता के अनुसार गाउं का विकास करे इसके लिए ग्राम पंचायत विकास योदना बनाकर काम किया जा रहा है साथ क्यों? हम पंचायतों की मदद से गावों और शहरों के बीच की खाई को भी लगातार कम कर रहे हैं डिजिटल क्रांती के इस दौर में अब पंचायतों को भी स्मार्ट बनाया जा रहा है आज पंचायतों पर योजनाय बनाने से लेकर उन्हें लागू करने तक मैं टेक्नोलोजी का भरपूर इस्तमाल हो रहा है जैसे आप लोग अमरुत सरवरोवर पर इतना काम कर रहे हैं इन अमरुत सरवरोवर के लिए जगह चुनने में काम पूरा करने में हर स्तर पर टेक्नोलोजी का खूब इस्तमाल हुआ है आज यहां इग्राम स्वराज जैम इंट्रिगेटेड पोर्टल का सुभारम भी किया गया है इससे पंचायतों के मादम से होने वाली खरीद की प्रक्रिया सरल और पारदर्शी बनेगी इससे अब पंचायतों को कम किमत में सामान मिलेगा और स्थानिय छोटे उद्योकों को भी अपना सामान बेचने का एक ससक्त माध्धम मिल जाएगा दिद्व्यांगों के लिए ट्राइसिकल हो या बच्चों की पढ़ाई से जुड़ी चीजे पंचायतों के सब सामान इस पॉर्टल पर आसानी से मिलेगा भाई और भेनों आदूनिक टेक्नोलोजी का एक और लाब हम पी एम स्वामित्व योजना में भी देख रहे हैं हमारे यहां गाउं के घरों के प्रॉपर्टी के कांगजों को लेकर बहुत उल्जने रही है इसके चलते भली भाती के बाद विबाद होते हैं अवेज कब्जों की आशंका होती है पी एम स्वामित्व योजना से अब ये सारी स्थितियां बदल रही है आज गाउं गाउं में ड्रोन टेक्नोलोजी से सर्वे हो रहा है मैप बन रहे हैं इसके आधार पर बीना किसी भेदभाव के कानूनी दस्तावेज लोगों के हाथ में सौपे जा रहे हैं अभी तक देश भर में 75,000 गाउं में प्रोपर्टी कार देने का कारिय पूरा हो चुका है और मुझे खुशी है कि मद्द्र प्रजेश की सरकार इसमें बहुत बहतरीन काम कर रही है